लोगों को जिस एप्लीकेशन के बारे में इस वीडियो में डिटेल्स देने वाला हूँ, भाई ये है हमारी इंस्टेंट फंड की सिमिलर एप्लीकेशन। रिसेंटली यहाँ पर मैं एप्लीकेशन बता देता हूँ, भाई एप्लीकेशन नाम है एम कैश और इस एप्लीकेशन का जो ए पी के फाइल है वो मैं आपको R S R A P के बूट पे प्रोवाइड करने वाला हूँ। भाई नई एप्लीकेशन है, लोन भी मिल रहा है काफ़ी लोगों को और काफ़ी लोगों को नहीं भी मिला, हाँ लेकिन आपको ट्राई ज़रूर करना पड़ेगा। रिसेंटली मैंने ओपन कर लिया है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये इंस्टेंट फंड की सिमिलर एप्लीकेशन है और यहाँ पर भी आपको उतने का ही लोन मिलेगा जितने का आपको इंस्टेंट फंड में मिलता था, कोई डिफरेंस नहीं है। एन बी एफ सी में मर्ज है ये, इस चीज़ को मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ, एन बी एफ सी में मर्ज है ये। ओके, आधार ओ टी पी डालने के बाद देखिए मैंने पहले लॉगिन किया, लॉगिन करने के बाद आधार नंबर डाला और आधार नंबर डालने के बाद मैंने आधार ओ टी पी डाली, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए सब साफ साफ क्लियर क्लियर मैं बता दूँ, इंस्टेंट फंड में अगर आपने लिया है तो उसमें income proof, salary slip, bank statement, ये सारी चीज़ें आपसे मांगी जाती है। तो इसमें भी आपसे वो सारी चीज़ें मांगी जाएगी क्योंकि दोनों ही कंपनियां सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। अब आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड नहीं सेलेक्ट कीजिएगा, आपको यहाँ पर सेलेक्ट पर्सन सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर मेल आईडी, कंपनी में, कंपनी नेम, जिस कंपनी में आप वर्क करते हो, कंपनी एड्रेस, मंथली सैलरी और लेटेस्ट थ्री मंथ का बैंक स्टेटमेंट यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा। और अगर बैंक स्टेटमेंट में पासवर्ड लगा है तो आप यहाँ पे पासवर्ड भी डाल सकते हो। देखिए मैं आपको थोड़ा सा कुछ चीज़ें क्लियर कर देता हूँ इस एप्लीकेशन को खासकर लेकर, क्योंकि यहाँ पर ईजिली आपको लोन नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ये दो कैटेगरी में बढ़ जाता है। एक आ जाता है हमारा पीडीए कैटेगरी में और दूसरा आ जाता है हमारा नॉन एनबीएफसी कैटेगरी में। नॉन, नॉन एनबीएफसी कैटेगरी में आपका CIBIL Score की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, लेकिन income proof चाहिए ही चाहिए होता है। मतलब income proof में आपको बैंक स्टेटमेंट और सैलरी स्लिप तो भाई देना ही पड़ेगा। जब यहाँ पे आप अप्लाई करोगे तब आपसे व्हाट्सएप से या डायरेक्टली कॉल करके ये मांगेंगे। देखिए कोई डिफरेंस नहीं है। एप्लीकेशन का नाम मैं फिर से अगेन कर देता हूँ, एम कैश, और इस एप्लीकेशन का जो ए पी के है वो मैं R S R A P के बूट पे प्रोवाइड करने वाला हूँ। लेकिन ध्यान रखिएगा ये जो एप्लीकेशन है, ये जो लोन एप्लीकेशन है गाइस, ये हमारी इंस्टेंट फंड की सिमिलर एप्लीकेशन है। अगर आप लोग फिर भी यहाँ से ट्राई करना चाहते हो तो ऑलमोस्ट आप लोग ट्राई कर सकते हो। इस एप्लीकेशन का ए पी के फाइल जो है आप लोगों को R S R A P के बूट पे मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ।